Asslam o alikum to all of you, kesy hen ap sab? Umeed karti hoon sab bilkul theek thaak honge, khairiyat se honge. Ji Alhamdulillah main bhi bilkul theek thaak hoon aur khairiyat se hoon. To ji welcome hai aapka mere new vlog mein aur aapse request ki aap channel ko jaldi se subscribe karke meri family ka hissa ban jaye. To के होने में थोड़े से रह गए हैं, हमें तो भाई टू के की भी बहुत ज़्यादा खुशी है। सो I request you कि जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और टू के जल्दी जल्दी से कंप्लीट हो जाएँ। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि हम जो है ना माल की पैकिंग कर रहे थे सुबह सुबह, और अक्सर ऐसे ही होता है कि सुबह सुबह के टाइम पे जो है ना पैकिंग की जाती है और रात का भी रूटीन बनानी पड़ती है। कभी सोचते हैं कि बना लें, कभी कर भी लेते हैं, लेकिन कभी कभार जो है ना नहीं भी हमारी जो है ना रूटीन बन सकती। और फिर यहाँ पे अभी जो है ना मैंने पैकिंग करके रखे हैं ये वाले चने, क्योंकि जितना चाहिए था अब्बू को वो तो माल पैक करवा के ले गए हैं और फिर मेरे ज़िम्मेदारी लगा गए हैं कि अब तुम जो है ना पैकिंग करो। और मैंने कहा चलें जी ठीक है हम कर देते हैं। और यहाँ पे मैंने ना चने जो है ना किए हुए थे और कितने ज़्यादा मैंने आपको दिखा भी दिए हैं कि उतने मैंने पैक कर लिए हैं और ये जो बस है ना थोड़े से रह गए हैं। अच्छा तो मुझे सब ना अक्सर बोलते हैं कि आप ना बहुत तेज़ बोलती हैं vlog में, तो फिर मैं क्या करूँ अगर मैं ऐसे लो लो बोलूँगी हाँ जी जी अब हमने माल पैक कर लिया है, अब हम माल पैक करने लगे हैं, तो आप भी बोर हो जाओगे। आप बोलोगे कि हाँ ये ऐसे जैसे सो के उठी है या सोई है या इसको नींद आई हुई है। तो आपको चाको चौबंद रखने के लिए बहुत ज़रूरी है कि मैं तेज़ तेज़ बोलूँ। तो खैर अपना ओपिनियन आप भी दे सकते हैं, जिन्होंने दिया उनका भी शुक्रिया। तो थोड़ी सी मैं कोशिश करती हूँ कि थोड़ी सी आस्ता बोलूँ, लेकिन फिर भी जो है ना जैसे रूटीन शुरू से बन जाती है ना इंसान की, वही फिर एंड तक चलती है। तो इस वजह से फिर अब आपको जो है ना करना पड़ेगा। और वैसे भी जब कोई हम खुद भी कोई मैं खुद भी जब किसी की कोई वीडियो देखती हूँ ना, तो अगर कोई सुस्त सुस्त बोल रहा होता है ना तो मुझे मज़ा नहीं आता। मैं कहती हूँ भाई जल्दी जल्दी बोलो, जल्दी से काम ख़त्म करो, क्या आप लगे हुए हो ये वो ऐसे ऐसे, तो जो है ना बस फिर बंदे को ना मज़ा नहीं आ रहा होता उस चीज़ का। तो इस वजह से फिर ज़रूरी है कि बंदा थोड़ा सा हाई आवाज़ रख ले या फिर उसका जो स्पीड है वो ज़्यादा कर ले, तो इस वजह से थोड़ा मेंटेन हो जाता है ना, फिर दिल भी तो लगाना होना चाहिए। तो साथ साथ देखें माल भी पैक हो गया और साथ नाश्ता भी बन गया, क्योंकि आज हमारा नाश्ता काफ़ी लेट हो रहा है। तो हमने कहा चलें कोई बात नहीं है, लेट है तो कोई बात नहीं, पहले काम ख़त्म करना चाहिए, नाश्ते की कोई बात नहीं है। खाने का वो कहते हैं लोग के पहले पेट पूजा फिर कोई काम दूजा, लेकिन हमारे घर में ना उल्टा है। हमारे घर में ये होता है कि पहले अपना जो काम है पैकिंग का वो और फिर पेट पूजा, ऐसे होता है हमारे। तो अभी तो महंगाई की वजह से ना कहें कि बहुत ज़्यादा जो है ना डाउन हो गया ये वाला काम। तो खैर पहले पहल जब हम करते थे ये वाला काम और इतनी ज़्यादा माशाल्लाह पैकिंग होती थी, इतनी ज़्यादा कि हमें होश नहीं होती थी कि हम जो है ना खाना भी बना लें। हमने सारा सारा दिन पैकिंग करते रहना और शाम को फिर जो है ना खाना बाहर से ला के खाना पड़ता था।
और हफ़्ते में ये दो तीन तीन चार दफ़ा ऐसे हो जाता था। एक दो दफ़ा हम घर पे खाना बना लेते थे, तीन चार दिन जो है ना हम ले आते थे। और नाश्ता करने के बाद ना फिर मैंने कोई इतनी रिकॉर्डिंग नहीं की थी। तो ये मैं आपको बता दूँ कि ये शाम के टाइम पे फिर मैं चाय भी साथ रखी हुई थी और साथ फिर हमने सोचा कि हम जो है ना हांडी भी बना लेते हैं क्योंकि टाइम काफ़ी हो गया था और जिस दिन पैकिंग करनी होती है ना उस दिन हम थके भी बहुत होते हैं। तो खैर सारे काम भी चलते रहते हैं। और वो मैं बता रही थी पिछले दिनों की, पहले दिनों की बात जब हमने स्टार्टिंग में किया था और तब हालात भी मुल्क के कुछ ठीक थे तो इस वजह से फिर माशाल्लाह इतना काम होता था, इतना काम होता था कि समझ लें कि डेली डेली ही ऐसे होता था कि हम बस पैक करते रहे, पैक करते रहे और शाम कब हो जाती थी हमें पता ही नहीं चलता था। तो शाम को फिर ये है कि तब मज़े भी कुछ अलग ही थे भाई, तब मैं vlog नहीं बनाती थी, अगर मैं बनाती होती ना तो इतना कोई ज़बरदस्त होना था ना कि रोज़ हमारे घर में ना खाना बाहर से आता था। कभी हम टिक्के मंगवा रहे हैं, कभी हम कबाब मंगवा रहे हैं, कभी हम जो है ना मुख्तलिफ़ चीज़ें जो मंगवाते थे, हम मछली तक बाहर से मंगवाते थे कि <laughs> घर में नहीं बनाने का टाइम मिल रहा हमारा। तो बस अब जो है ना फिर सबको ही पता है, मेरे बताने की तो ज़रूरत नहीं है कि हालात किस तरह के मुल्क के जा रहे हैं और किस तरह के नहीं जा रहे, तो ये सबको ही पता है। दो वक्त की अगर आपको रोटी मिल रही है ना तो इतने में ही अल्लाह का इतना लाख शुक्र अदा करें कि वो भी कम है, जितना कर लेंगे ना वो भी कम है। तो बस ये है कि सबके लिए दुआ भी करनी चाहिए साथ साथ कि अल्लाह पाक जिनको दो वक्त की भी नहीं, जिनको बहुत ऐसे लोग हैं जिनकी बहुत मुश्किल हुई हुई है एक टाइम की, दो टाइम की, तो अल्लाह पाक उनकी भी आसानियाँ पैदा करे उनके लिए भी और हमारे मुल्क के लिए आसानियाँ पैदा करे और हमारे मुल्क को वो कामयाबी अता करे जो कि हमारा मुल्क भी डिज़र्व करता है। हमारे मुस्लिम हैं, हमारे जो बहन भाई हैं गुर्बत में, तो वो भी डिज़र्व करते हैं। तो अल्लाह पाक सब के लिए आसानियाँ पैदा करे। मेरी तो हमेशा यही दुआ आती है, हर नमाज़ के बाद भी मैंने यही दुआ करनी होती है अपने मुल्क के लिए। और बस बहुत ज़्यादा जो है ना नुकसान होता जा रहा है हमारे मुल्क का। तो ख़ैर आज बहुत बातें होंगी सियासी भी और <laughs> अपने काम के हवाले से भी, तो साथ में आपको बता देती हूँ कि फिर उसके बाद जो है ना आप सोच रहे होंगे कि चाय मैंने पहले पी और खाना मैं बाद में खा रही हूँ। तो <clears throat> खाना जस्ट मैं इसके लिए खा रही थी वीडियो के लिए। मैंने कहा चले मैं टेस्ट कर लेती हूँ, चेक करके बताती हूँ, क्योंकि ज़्यादा हांडी जो है ना अम्मी ने बनाई है तो मेरी आज थोड़ी सी ना तबीयत डाउन हो गई थी, तो इस वजह से फिर मैंने जब चाय पी है ना तो तब मैंने साथ में दवाई भी खाई थी और साथ में जो है ना चाय पी ली थी। तो मैंने कहा चले मैं साथ में सालन टेस्ट कर लेती हूँ और साथ में जो है ना अम्मी को बता देती हूँ कि आपने जो है ना कैसा सालन बनाया और साथ वीडियो भी बन जाएगी। तो इस वजह से फिर मैं खा रही थी और हम देखें इकट्ठे बैठ के खाना खा रहे हैं आज चारपाई के ऊपर ही। आज टेबल रखा क्योंकि खुश्क सालन था ना, अगर कोई शोरबे वाला होता ना तो फिर तो टेबल मस्त था। तो आज फिर हमने कहा चलें जी हम इकट्ठे बैठ के ही खा लेते हैं।
और अब्बू, अम्मी और मैं हैं तो फिर बैठ के खा रहे थे। और फिर उसके बाद जब रात हुई ना तो फिर मेरी तबीयत बिल्कुल भी नहीं सुधरी थी तो मैंने कहा चलें अब जो है ना मेडिसिन लानी बनती है, क्योंकि जब सर्दियों का बुखार जो होता है ना वो इतनी जल्दी जान नहीं छोड़ता बंदे की। हालांकि मैंने कहा चले मैं पैनाडोल से गुजारा कर लेती हूँ, शायद हो जाएगा। गर्मी में तो ऐसे होता है पैनाडोल खा के सो तो सुबह तक इतना पसीना आता है और उतने में जो है ना बुखार आपका टाइटा फिश हो जाता है। तो खैर सर्दियों में तो ऐसा होता नहीं है और मेरे साथ भी यही हुआ था। तो मैंने कहा चलें जी अब जो है ना मेडिसिन लानी बनती है। तो फिर मैं अब्बू के साथ जाके तो मेडिसिन ले आई थी और फिर जब घर आई ना तो पता चला जी कि आज हमें सरप्राइज़ मिल गया है, gift मिल गया है। तो ये हमारे साथ वाली आंटी हैं तो उन्होंने अम्मी को दिया था। तो अम्मी ने फिर मुझे बताया कि ये देखो तुम्हारी आंटी ने भेजा है और ये जो है ना बेसिकली रोटियां रखने के लिए होता है। तो इसको हम तो कटोरी या शायद पिटारी बोलते हैं इस तरह से ना। तो साथ आंटी ने भिजवाए थे चावल भी और साथ ये भी भिजवाई थी। तो मैं कह रही थी अम्मी बहुत खूबसूरत है ये, लिटरली वैसे भी ना देखने में भी इतनी अच्छी लग रही थी। देखें हाथ का काम है और कैसी कारीगरी है किसी की कि जो इतनी प्यारी उन्होंने बना दी है। और इसमें जब आप मेहमानों को रोटियां रख के देंगे ना तो मैं कहती हूँ चार चांद लग जाएंगे आपके दस्तरखान में। तो आंटी का भी बहुत बहुत शुक्रिया जिन्होंने हमें ये दी है, क्योंकि मुझे तो बहुत पसंद आई है। और फिर उसके बाद अम्मी धो रही थी यहाँ पे बर्तन, तो मैंने कहा चलें जी आप धोएं बर्तन क्योंकि हमें तो बुखार है, हम तो धो नहीं सकते। लेकिन ये ड्यूटी मेरी पक्की है भाई चाय बनाने की, चाय नहीं मेरी मिस हो सकती। बुखार भी था, कुछ भी हो जाए चाय मैंने ही बनानी होती है घर में। तो मेरी अम्मी से तो जो है ना चाय बनती नहीं है, हालांकि बन जाती है लेकिन वो बस मुझे इसी मक्खन में रखती हैं कि तुम्हारे हाथ की चाय पीनी है, तुम्हारे हाथ की चाय पीनी है। तो मैंने कहा चलें जी सही है। और उसके बाद भी बाबा लेकर आए थे ये बिस्किट और इसके पैकेट में से ना पत्ती का पैकेट निकला, चाय पत्ती जो होती है ना उसका पैक निकला। तो मैंने कहा बड़ी बात है भाई। तो मुझे खुद भी हंसी आ रही थी, मैंने कहा अभी हम बात कर रहे थे महंगाई की और अभी इन्होंने हमें सरप्राइज़ भी दे दिया। लेकिन ये इतना कोई ख़ास नहीं है, इसमें चाय इतनी मज़े की नहीं होती। हमने तो उसी पत्ती में फिर मिक्स कर ली थी क्योंकि इसमें से निकलती एक चम्मच सी वो पत्ती होती है, तो इतना कोई ख़ास होता नहीं है। खैर तो <laughs> बस अभी हमारी चाय बन गई है और जो है ना बिस्किट वगैरह भी रेडी हो गए हैं। तो अभी यहाँ पे क्योंकि vlog एंड करेंगे, जल्दी सोना है, रेस्ट करनी है। तो आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आपने अपना बहुत सारा ख्याल रखना है। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और हमें भी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।